सोलन के हाउजिंग बोर्ड में मंगलवार देरात एक बड़ा हास्ता पेश आया जहां अन्यंतित होकर एक ट्रक घर के बरामदे में जागोसा हैरानी की बात ये कि जिस रोड पर एम्बुलेंस भी नहीं जाती है उस रोड पर एक बड़ा ट्रक उतार दिया गया सड़क बेहद तंग होने की वज़े से जबे ट्रक रोड़ी उतार कर वापस मोरने की कोशिश कर रहा था तब ये अचानक ट्रक बेकाबू होकर उत्राई में लुड़कता हुआ घर के आंगन में खड़ी बाइक को रोनता हुआ बरामदे में जागोसा जिसकी चपेट में आने से एक व्यक्ती बालबाल बचा हालगी मकान को शती होई है वहीं इस हास्ते के बाद से इस्थाने लोगों ने गहरा रोश है बार बार जो है ब्रेक ट्रक जो है आगे पीछे जा रहा था जगा तंग होनी की वज़े से गाड़ी ट्रक जो है मुड़ नी पा रहा था और नहीं मुड़नी की वज़े से जो है उसमें इतना प्रेशर पड़ी गया ब्रेक के उपर कि ब्रेक जो है आई साई सा डाउन होत अगर कि वहाँ पर लोग खड़े होते तो किसी कोई हासा भी हो सकता सा बड़ा और बागी यह है कि इस इत्वाक से वहाँ पर आगे कोई लोग खड़े नहीं थे बच्चे नहीं थे और जगा भी तंग थी वैसे तो पर यह है कि काफी नुकसान होने से बच गया इस्थानिय लोगों ने कहा कि इस ट्रक की वज़े से यहाँ पर बहुत बड़ा हासा हो सकता था क्योंकि जहाँ पर यह ट्रक का नियंतित हुआ है वहां अकसर लोग शाम को बैठते हैं गनी मत रही कि जिस वक्ते हासा पेश आया वहां पर ना तो बच्चे खेल रहे थे और नहीं कोई व्यक्ती मौजूद था उन्होंने कहा कि इस्थानिय प्रतिनिधियों को इस बारे में सूचित किया गया था लेकिन रेलवे की टनल के उपर ये ट्रक आया है जिसकी अनुमती नहीं है ऐसे में लोगों ने नगर निगम इसलापरवाही का ठीकर अपोड़ते हुए नुकसान की भरपाई की मांग की के उपर से क्रॉस करके और राजीव कॉड़ा जी ने खुद इसके लिए जो हमारे यहां के वाड कांसलर है उन्होंने वो यह जानते हैं कि यह लीज़ प्रॉपर्टी है रेल्वेस की तरफ से इसका गलत इस्तिमाल करके वो खुद यहां पर काम करवा रहे थे आज और उनके सामने भी यहां पर टिपर आये हैं पुरा दिन इतने हैवी टिपर की यहां परमिशन ही नहीं तो यह ग्यार कानूनी हरकते जो मुंस्पेल्थी कर रही है इस पर कोई लगाम होनी चाहिए चाहिए वो सीम की तरफ से हो कोई भी कोई तो जागे यहां पर तो कोई जागा ही नहीं है यहां तो अभी हाथसा हो जाता है यहां पर नॉमली लोग बैठ पे है यहां पर एक ब पुलिस को बुलाया है, अभी तक तो कुछ हुआ नहीं है, तो आगे देखते हैं कि होगा क्या, कांसलर को भी आपने, कांसलर को हमने इंटिमेट भी किया, बुलाया भी यहां पर लेकिन कांसलर नहीं आए, पांच वज तक उनके पास फुरसत थी, उसके पास अब फुरसत न पंजाब केसरी के लिए सोलन से नरेश पाल की रिपोर्ट वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें इसी तरह के और भी अपडेट्स के लिए फॉलो करें हमारा इंस्टेग्राम पेज हिमाचल.के करें दोस्तों से थीडियो.